प्यारे विद्यार्थियों, ये है अर्धवार्षिक पेपर आपका सामाजिक विज्ञान का कक्षा नौवीं का, जो एक जिले में हुआ है और एक विद्यार्थी ने भेजा है। अगर आप भी भेजना चाहते हैं तो अपना पीडीएफ इसी तरह से साफ साफ पीडीएफ भेज सकते हैं अपने जिले का, चाहे आप किसी भी जिले में हो। चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशन को। तो यहाँ पर ये कुछ इंस्ट्रक्शंस लिखे हैं, अगर आप पढ़ना चाहें तो। इसके बाद आ जाइए यहाँ पर बहुविकल्पीय प्रश्न जो है पहले उसको देख लेते हैं। अठारहवीं सदी में फ्रांसीसी समाज विभाजित था, तो वो कितने स्टेट्स में था? तो हमारा आंसर हो जाएगा थ्री स्टेट्स में, ठीक है, तीन स्टेट्स में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन प्रथम विश्व युद्ध के दौरान रूस का शासक था? तो वो था जार निकोलस द्वितीय। तो यहाँ पे जो है ख ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जर्मन संसद को किस नाम से जाना जाता है? तो उसको हम बोलते हैं राइखस्टेग। तो यहाँ पर जो हमारा ग ऑप्शन है करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन सा अक्षांश भारत को दो बराबर भागों में विभाजित करता है? तो वो है हमारी कर्क रेखा, ख ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद भारत के पूर्वी भाग में म्यांमार के साथ सीमा रेखा को बनाने वाली पर्वत श्रृंखला को समूह रूप से क्या कहा जाता है? तो उसको बोलते हैं पूर्वांचल सामूहिक रूप से, तो ग ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया लोकतंत्र का अर्थ क्या है? तो शासक जनता द्वारा चुने जाते हैं, यही लोकतंत्र में होता है, यानी जनता यानी हम लोग जो वोट देकर के कोई सरकार बनाते हैं। भारतीय गणतंत्र राज्य गणराज्य का क्या अर्थ है? तो गणराज्य का अर्थ होता है राज्य देश का मुखिया जो मुखिया या जनता द्वारा जो है चुना जाता है। तो जो भी है राज्य हो या देश हो, उसका जो मुखिया होगा वो जनता के द्वारा चुना जाएगा, वही गणराज्य है, इसीलिए हम गणतंत्र दिवस मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, निम्नलिखित में कौन सी रबी की फसल है? तो गेहूं हमारी रबी की फसल है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया आपसे उत्पादन के चार प्रमुख कारक यानी घटक बताइए, तो आपका भूमि, श्रम, भौतिक पूंजी और मानव पूंजी। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनरेगा का पूरा नाम लिखिए, तो महात्मा गांधी गारंटी राष्ट्रीय गारंटी ग्रामीण गारंटी रोजगार गारंटी अधिनियम, सॉरी आगे पीछे हो गया। तो यहाँ पे देखिए महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें संविधान क्या है? तो संविधान वह दस्तावेज है जिसमें देश की जनता व सरकार द्वारा पालन किए जाने वाले नियम और अधिनियमों को निरूपित किया गया है। बहुत सिंपल से डेफिनेशन है। आपदा से आप क्या समझते हैं, आप जानते हैं अच्छी तरह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की कौन सी दो प्रायद्वीप नदियां गर्त से होकर गुजरती हैं? तो एक है नर्मदा और दूसरी है तापी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, दो आब किसे कहते हैं? तो दो नदियों के बीच के क्षेत्र को दो आब कहा जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध में किन देशों ने गठबंधन शक्तियों का गठन किया था? तो फ्रांस, रूस और ब्रिटेन शामिल थे इसमें। और नेपोलियन बोनापार्ट किस प्रसिद्ध युद्ध में पराजित हुआ था? तो वो था वाटरलू का युद्ध, ठीक है। तो यहाँ पर ये ऑप्शन कंप्लीट कर दिए हमने। अब आते हैं हम तीन अंकीय प्रश्नों के ऊपर। पहला प्रश्न पूछा गया, अठारहवीं सदी में फ्रांस में कौन सा सामाजिक समूह मध्यम वर्ग के रूप में उभरा था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है, जर्मनी में जनसंहार युद्ध से आप क्या समझते हैं, वो जनसंहार युद्ध क्या था? और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत के केंद्र शासित प्रदेशों के नाम बताइए। अगला है, बांगर और खादर में क्या अंतर है, वर्णन कर देना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, लोकतंत्र नागरिकों की गरिमा को कैसे बढ़ाता है, ये आपको डिस्क्राइब कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन देशों के उदाहरण दीजिए जो समान मताधिकार प्रदान नहीं करते हैं, तो यानी कि जहाँ पर मताधिकार नहीं है वहाँ पर। उसके बाद जो नेल्सन मंडेला के बारे में आप क्या जानते हैं, ये आपको बताना है। भारतीय संविधान की उद्देशिका के कुछ आदर्शों को आपको लिख देना है और समान भूमि पर उत्पादन बढ़ाने के विभिन्न तरीके क्या हैं, कि इन तीन को जो है उदाहरण के साथ लिख देना है। आर्थिक लाभ के आधार पर विभिन्न गतिविधियों या क्रियाकलापों का वर्गीकरण करना है। नेक्स्ट जो है चार नंबर के प्रश्न, तो इसमें शिक्षा के क्षेत्र में सरकार की विभिन्न नीतियों का वर्णन बताना है आपको। हरित क्रांति के क्या लाभ है, किन्हीं पाँच लाभों को लिख देना है, लाइन से पाँच लाभ लिख देने हैं, वर्णन नहीं करना है आपको। और दक्षिण अफ्रीका में अलगाव या पृथक्करण का क्या अर्थ था, ये आपको बताना है। उन लोकतांत्रिक अधिकारों के नाम लिखिए जो फ्रांसीसी क्रांति के पश्चात आज हमने प्राप्त हुए हैं या किए हैं। निम्नलिखित में से आपको जो है टिप्पणी लिखनी है कुल्लक पे या ड्यूमा पे या उदारवादी पे। नेक्स्ट जो है आपका सुनामी शब्द से आप क्या समझते हैं, सुनामी आने के किन्हीं तीन प्रमुख कारणों को आपको बता देना है। हिमालयी तथा प्रायद्वीपीय नदियों में किन्हीं तीन महत्वपूर्ण अंतरों को जो है आपको लिखना है, तो टेबल बना करके आमने सामने लिख देना। और फिर आपको मानचित्र कार्य में जो है अधिकतम वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य दर्शाना है, कोई भी आप चिन्ह यूज कर सकते हैं इसमें। भारत की सर्वोत्तम पर्वत चोटी या शिखर जो है वो आपको दर्शा देनी है। गंगा नदी का उद्गम क्षेत्र आप अच्छी तरह से जानते हैं उत्तराखंड में ही है। और अरावली श्रेणी आपको बतानी है, आप जानते हैं अच्छी तरह से, पूरे जो है हिंदुस्तान की सबसे लंबी पहाड़ी श्रृंखला है। और भारतीय मानक जो मध्याह्न रेखा है उस चिन्ह को पूरे मतलब आपको मैप में दिखाना है चिन्ह को। और उसके बाद में छोटा नागपुर पठार, ये तो बहुत कॉमन क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाता है। तो ये था आपका पूरा क्वेश्चन पेपर। आशा करता हूँ अगर आप भेजना चाहें अपना पेपर तो हमारे को पीडीएफ फॉर्म में भेज सकते हैं, साफ होना चाहिए, सॉल्यूशंस जिस तरह से आपने देखे उस तरह से कर दिए जाएँगे। और मैक्सिमम अगर आप चाहते हैं सॉल्यूशंस तो मैक्सिमम कमेंट करेंगे तो पूरे सॉल्यूशंस भी आपको दे दिए जाएँगे। Thank you very much, have a good day.